मोदी के एक नेता का मासूम कांड सामने आया है। एक ऐसा Video जिसे देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। नरेंद्र मोदी के इस नेता ने बच्चों के पेट पर कैटवॉक किया।
माहौल संगीतमय है, तिरंगा लहरा रहा है और उस लहराते तिरंगे के बीच सफेद कुर्ता पायजामा में एक साहब बच्चों के पेट पर कैटवॉक कर रहे हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, बस गिनते जाइए और इनकी हरकतों को ढंग से देख लीजिए। भारत भाग्य विधाता की धुन पर बच्चों के पेट को कारपेट बना दिया गया। किसी सधे हुए मॉडल की तरह साहब इतरा कर बच्चों के पेट पर शान से चहलकदमी कर रहे हैं। बच्चों के शरीर पर किस तरह से जुल्म ढा रहे हैं साहब, आप भी देख लीजिए। देख लीजिए ये साहब बच्चों के पेट पर मुस्कुराते हुए कैसे चल रहे हैं। नन्हे मासूमों के शरीर पर चहलकदमी कर रहे इन साहब को खुद के गिरने का डर कितना है ये भी देख लीजिए। लोग अलग से सहारा दे रहे हैं, कोई हाथ पकड़े हुए है, कोई कंधा, हर तरफ से सहारे में हाथ बढ़े हैं, कहीं ये साहब गिर ना जाएं। खुद का इतना ख्याल है, लेकिन उन बच्चों का जरा सा भी नहीं जिनको अपने कदमों से कुचलते हुए ये साहब आगे बढ़ रहे हैं। कैटवॉक खत्म हुआ तो साहब ने खुद को शहंशाह अकबर समझकर बच्चों के शरीर पर सिंहासन लगा दिया। देखिए किस तरह से टांगे लंबी करके एक बच्चे की पीठ पर बैठ गए, दो बच्चों को तख्त बना दिया, तीसरे के शरीर पर टांगे पसार कर बैठ गए साहब। शहंशाह तो चला गया, लेकिन शहंशाहियत शायद छोड़ गया था जो यहाँ दिख रही है। बच्चों की पीठ पर किस कदर, कितने ठसक से शाही अंदाज में साहब बैठे हैं, देखकर सन्न रह जाएंगे आप भी। लेकिन इन साहब पर इसका कोई असर नहीं, चेहरे पर न चिंता है न संकोच। बैठे हैं तो बैठे हैं, वो चाहे मसनत का गद्दा हो या बच्चों का पेट, साहब को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। साहब ने एक बार भी नहीं सोचा कि ये मासूम बच्चे हैं जिनके पेट पर साहब सवारी कर रहे हैं, राजसी ठाट दिखा रहे हैं। ये साहब कौन है और ये बच्चों के पेट पर क्यों टहल रहे हैं, सब कुछ आपको तफसील से बताएंगे। अभी सिर्फ इतना जान लीजिए कि BJP के पीएम उम्मीदवार नरेंद्र मोदी की ये बेहद खास हैं। नरेंद्र मोदी का इन्हें वरद हस्त प्राप्त है। अब जब नरेंद्र मोदी के खासम खास हैं तो साहब के चेहरे पर कैसी चिंता।
कैटवॉक को फुल एंजॉय कर रहे हैं साहब। आखिर कब, कहां और कैसे ये अजीबो गरीब तस्वीर सामने आई, बताएंगे अगली रिपोर्ट में। Mayuresh Soni, Rajkot, India news.
और अब आपको दिखाते हैं कि मोदी के ये नेता आखिर हैं कौन और क्यों ये बच्चों के पेट पर कैटवॉक करने लगे, पेट को इस तरह से कारपेट बना दिया और पीछे की कहानी क्या है वो देखिए।
बच्चों के पेट पर राजा बनकर टहल रहे ये साहब कौन हैं और क्यों बच्चों के पेट पर कर रहे हैं ये कैटवॉक? तो जान लीजिए, ये Gujarat के BJP नेता हैं। Gujarat के Rajkot से BJP के लोकसभा प्रत्याशी हैं। मोदी के खास माने जाते हैं। नाम है Mohan Kundariya. Mohan Kundariya के दिमाग में बच्चों के पेट पर कैटवॉक करने की सनक क्यों सवार हुई? क्यों ये बच्चों के पेट को कारपेट समझकर चहलकदमी करने लगे? क्यों अमानवीय काम कर गए मोदी के नेता? सब बताएंगे आपको। देखिए, ये तस्वीर Rajkot के एक yoga कैंप की है। yoga कैंप में Mohan Kundariya को बतौर गेस्ट बुलाया गया था। साहब पहुंचे भी अपने चेले चपाड़ों के साथ, लेकिन yoga कैंप में पहुंचकर Mohan Kundariya ने जो हरकत की वो आपके सामने है। अब उनके समर्थक Mohan Kundariya की हरकत को सही ठहरा रहे हैं।
वो कोई छोटे प्राइमरी के और केजी के, लोअर केजी के, हायर केजी के बच्चे नहीं थे, वो सब स्टूडेंट थे और एक बड़े अच्छे शारीरिक ताकत वाले स्टूडेंट थे।
आपके भी जहन में सवाल कौंध रहा होगा कि आखिर मोदी के नेता ने ये क्यों किया, क्यों बच्चों की पीठ पर कैटवॉक करने की सनक सवार हो गई इन पे? ये सारे सवाल Mohan Kundariya से किए गए, तो सुनिए क्या जवाब था साहब का।
जो हमारा टंकारा में दयानंद सरस्वती की जन्मभूमि है, दयानंद सरस्वती का बहुत बड़ा आश्रम है। आश्रम में वेद का शिक्षण चल रहा है। यहाँ का जो युवानों है, जो बच्चे नहीं 20 साल से बड़ी उम्र का सब युवानों है, वो बहुत सशक्त युवानों है, जूड़े कराटे करते हैं और बाद में yoga पुष्कळ करते हैं। वो युवानों को इतनी शक्ति है, वो उसकी शक्ति बताने के लिए जो yoga का कार्यक्रम था वो कार्यक्रम में मैं उसमें शामिल था। वो युवानों शक्ति बताने के लिए जो उसने एक ब्रिज बनाया था, वो ब्रिज पर अब मेरे को चलने के लिए बहुत आग्रह किया। वो युवानों मेरे साथ कायमी जुड़ा है, मेरा विधायक क्षेत्र का है। युवानों को लागनी को मैं ठुकरा नहीं सका। युवानों मेरे को हाथ पकड़ के ले गया, वो पुल बनाया था, पुल पे ऊपर मेरे को चलाया।
वाह नेताजी, क्या खूब कहा है आपने। वो नाबालिग बच्चे नहीं थे, वो युवा थे और आयोजकों ने आपको गोदी में लेकर उनके शरीर पर रख दिया था। गजब की सफाई दी है साहब आपने तो। आपने बच्चों की yoga शक्ति को परखने के लिए ऐसा कदम उठाया। इस मासूम से जवाब पर कोई क्यों ना कुर्बान हो जाए। जब बवाल बढ़ा तो Mohan Kundariya साहब ने माफी मांग लेने में ही भलाई समझी।
दुनिया में किसी को, मानव को जो दुख लगा है तो मैं उसकी क्षमा चाहता हूँ। वो युवानों बहुत बड़े युवानों है, 25 साल से बड़ी उम्र का युवानों है, न सशक्त युवानों है। उसकी शक्ति बताने के लिए वो जो ब्रिज बनाया था, मानव ब्रिज, ये मानव ब्रिज से मेरे को पसार करने के लिए उसका आग्रह बहुत था, वो आग्रह मैं नहीं ठुकरा सका, इसलिए मैं वो ब्रिज पे से चला। जो किसी को दुख लगा तो मैं क्षमा चाहता हूँ।
अब Mohan Kundariya भले ही माफी मांग रहे हैं, लेकिन वो जो तर्क दे रहे हैं वो किसी के गले नहीं उतर रहा। अब साहब से सवाल है कि yoga शक्ति को परखने का ये कौन सा तरीका है। हमने इस विषय पर yoga के जानकारों से भी बात की कि yoga शक्ति को परखने का कोई ऐसा तरीका वास्तव में है क्या। सुनिए योग के जानकार क्या कहते हैं।
नहीं, ये बिल्कुल गलत है। अगर योग विद्या की शक्ति को परखने के लिए हम किसी बच्चे के पेट पर किसी व्यक्ति को चलाते हैं तो ये पूर्णतः गलत है।
Social मीडिया में Mohan Kundariya का ये Video वायरल हुआ तो बवाल मच गया। विरोधी निशाना साध रहे हैं क्योंकि उन्हें खुद BJP नेता ने मौका दिया है।
राक्षसी सेना का कोई भी सैनिक हो तो ऐसा ही काम करता है। रावण ने भी महादेव के से भी मैं बड़ा हो गया हूं ऐसा मान के, जैसे उनकी सोच थी वैसे आज नरेंद्र मोदी और उनकी कंपनी की सोच होने लगी है।
अरे Mohan Kundariya जी, माना कि आयोजकों ने आपसे ऐसा करने के लिए कहा था, लेकिन साहब हम आपसे पूछते हैं कि आप लाखों लोगों की नुमाइंदगी करने निकले हैं, प्रदेश के एक जिम्मेदार नेता हैं, देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी के नेता हैं, लोकसभा के प्रत्याशी हैं, मगर आपकी अपनी कोई सोच समझ नहीं है क्या? लगता है आपकी अकल पर ताला लग गया था, तभी तो चुनाव से पहले ऐसे उल्टी सीधी हरकत करने से पहले आपने एक बार भी नहीं सोचा। Mayuresh Soni, Rajkot, India news.